इस वक्त की बड़ी खबर Kisan Andolan से जुड़ी हुई आ रही है। खबर यह है कि किसान संयुक्त मोर्चा एक बार फिर Kisan Andolan की शुरुआत करने वाला है और 15 अगस्त को फिर से देश में ट्रैक्टर मार्च निकालने की कोशिश में जुटा है। ये खबरें जैसे ही चर्चा में आई हैं, जांच एजेंसियां अलर्ट मोड पर आ गई हैं, क्योंकि पिछली बार 2021 में किसानों ने 26 जनवरी के दिन देश में ट्रैक्टर मार्च निकाला था और परेड 26 जनवरी की परेड में बाधा डालने की कोशिश की थी। तो अभिषेक, एक बार फिर से देश में Kisan Andolan की शुरुआत शुरू होने वाली है।
शबनम, सबसे पहले तो इनकी क्रोनोलॉजी समझिए आप।
हम्म।
इससे पहले इसी साल जनवरी में ये लोग धरने पर बैठे थे हरियाणा बॉर्डर पर, सरकार ने उन्हें आगे नहीं आने दिया था, दिल्ली कूच करने नहीं दिया गया था, क्योंकि 2021 में 2021 में लाल किले की प्राचीर पर तिरंगे को उतारकर खालिस्तानी झंडा लगाने का काम इन Kisan Andolan करने वाले कथित किसानों ने ही किया था।
हम्म। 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 हम्म।
वो उत्पात उन्होंने उस वक्त मचाया था। उसके बाद फिर उत्पात आपने मचाया जनवरी में 2024 में ही, और एक बार फिर से इन्होंने तारीख चुनी है 15 अगस्त 2024 की।
हम्म। हम्म।
तो ये जो मौके होते हैं, जो हाईलाइटेड मौके होते हैं, स्वतंत्रता दिवस का हो या फिर गणतंत्रता दिवस का हो, तो आजादी के मौके पर, आजादी के समारोह में इन किसानों ने, ये सिर्फ प्रेशर पॉलिटिक्स है, सरकार के ऊपर दबाव बनाने की कोशिश है कि 15 अगस्त को हम अगर Kisan Andolan का जो बिगुल फूकेंगे कि 15 अगस्त के दौरान हम किसान आंदोलन करेंगे तो कहीं ना कहीं सरकार घुटनों पर आएगी।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन सरकार घुटनों पर दो जो है छब्बीस में 26 जनवरी में 2024 में जो इसी साल हुई थी उस पर नहीं आई थी और किसानों को अनुमति नहीं दी गई थी।
हम्म।
भले ही पोकलेन मशीनें जो है तैयार तैनात की हुई थी किसानों की तरफ से, बुलडोजर लगाए गए थे या फिर वो पुलिस पर लगातार हमला कर रहे थे।
हम्म। सबसे बड़ी बात तो अभिषेक ये है कि जिस वक्त पहले Kisan Andolan हुआ, उत्तर प्रदेश में चुनाव थे, चुनाव को प्रभावित करने की कोशिश की गई, ऐसी तमाम रिपोर्ट सामने आई, और अब हरियाणा का चुनाव सिर पर है, तो और ये हरियाणा के चुनाव को देखते हुए Kisan Andolan ने फिर से किसानों ने आंदोलन का आह्वान कर दिया है, बोल दिया है।
बिल्कुल वही मैंने बताया ना आपको प्रेशर पॉलिटिक्स, क्योंकि इस वक्त हरियाणा का चुनाव जो है वो आने वाला है, तीन महीने के बाद हरियाणा का चुनाव है और हरियाणा का चुनाव बीजेपी के नजरिए से बहुत जरूरी हो जाता है विधानसभा का चुनाव।
हम्म। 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 हम्म।
पहला तो कारण यह है कि दो बार से सरकार बनाने में बीजेपी कामयाब रही, तीसरी बार नतीजे बदले हैं लोकसभा चुनाव के।
हम्म।
2024 में जो परिणाम आए वो बीजेपी के लिए सही नहीं आए, क्योंकि 14 में और 19 में जब सरकार बनाई थी बीजेपी ने, वहां उससे पहले लोकसभा चुनाव में 10-10 सीटें हरियाणा ने आपको दी थी बीजेपी को।
हम्म।
बीजेपी को तो जो पटकथा थी विधानसभा चुनाव की, वो लोकसभा चुनाव में 10-10 सीटें देकर हरियाणा ने लिख दी थी।
हम्म। हम्म।
लेकिन इस बार हरियाणा ने जो पटकथा लिखी है वो अलग है। हरियाणा ने इस बार बीजेपी को 5 लोकसभा की सीटें दी हैं, 5 लोकसभा की सीटें कांग्रेस पार्टी जीतने में कामयाब रही। वहीं एक और जो है मामला फंसता है यहां, मायावती ने भी गठबंधन कर लिया है इनेलो के साथ, बीजेपी अलग लड़ रही है, कांग्रेस अलग लड़ रही है।
हम्म। हम्म।
और सबसे बड़ी बात, आम आदमी पार्टी ने भी जो है ऐलान कर दिया है हरियाणा में चुनाव लड़ने का।
हम्म।
अब एक चीज और समझ लीजिए आप, एक तरफ अभी कुछ चंद रोज पहले आम आदमी पार्टी हरियाणा में एक अकेले चुनाव लड़ने का ऐलान करती है और चंद रोज बाद जो एसकेएम है कि संयुक्त किसान मोर्चा, ये ऐलान कर देता है कि हम 15 अगस्त को एक बार फिर से धरने पर जा रहे हैं।
हम्म।
तो कहीं ना कहीं शबनम, भले ही चीजें अभी कनेक्ट नहीं हो पा रही हो, लेकिन जिस वक्त ये धरना देंगे या उससे पहले इनकी बातचीत करने का मामला सुलझा लिया जाएगा, अगर धरना देंगे तो कहीं ना कहीं ये चीजें उस वक्त कनेक्ट करेंगी, क्योंकि 2019 में जो धरना हुआ था उसका जो कनेक्शन मिला था वो कांग्रेस पार्टी के साथ मिला था।
हम्म। हम्म।
उसके बाद जब धरना हुआ तो कहीं ना कहीं आम आदमी पार्टी उसमें अपनी संवेदनाएं व्यक्त करती हुई नजर आई थी।
हम्म।
तो राजनीतिक एंगल यहां भी मिलेगा।
अभिषेक, इसी के साथ, हाँ, इसी के साथ जो किसान इस बार आंदोलन कर रहे हैं, ये किसान पिछले कुछ दिनों से हरियाणा के बॉर्डर पर डटे हुए हैं।
जी।
इनकी मांग है कि हमारे आंदोलन को 200 दिन पूरे हो जाएंगे अगर सरकार हमारी एमएसपी की गारंटी पूरा नहीं करती, या इसके साथ सी टू प्लस फिफ्टी परसेंट का जो फॉर्मूले के तहत फसलों के दाम ये तय करने की मांग कर रहे हैं वो पूरा नहीं करती। इसके साथ एक चीज और, जो नए अभी सरकार ने तीन आपराधिक कानून जो लागू किए हैं उनको भी बदलने की मांग की जा रही है। कहा जा रहा है कि सरकार ऐसा करके लोगों के साथ अत्याचार कर रही है। तो किसानों ने न सिर्फ किसानों की मांगों को उठाया है बल्कि तीनों कानून को लेकर भी वो धरने पर बैठे हुए हैं और उनकी प्रतियां भी जलाई गई हैं। तो ऐसे में अगर किसानों की मांग नहीं मानी जाती तो फिर से इन किसानों ने आंख दिखाना शुरू कर दिया है और ऐलान कर दिया है कि वो 15 अगस्त को फिर से ट्रैक्टर रैली निकालेंगे और हो सकता है फिर देश में अशांति फैलाने की कोशिश की जाए। तो फिलहाल तमाम खबरों की अपडेट के लिए आप बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार। कितना हुआ?